सद्सार भो स्री और सद्सार गाली ये गाली का जो परचलन क्यों हुआ और भो और स्री का मतलब यहां क्या है ये बहुत साधरन सी बात है मगर चुकि बहुत ज़्यादा प्रचलित है और पहले भी बहुत ज़्यादा प्रचलित थी इसलिए इसको समझना बहुत आवशक है प्राने समय में, पाली के समय में, बुद्ध के समय में, बुद्ध से पहले के समय में एक बहुत प्रचलित सब्ध था भो भे और ओ की मात्रा भो भो जो सब्था वो ठीक आज का ऐसा सब्था जैसे हम किसी को बोलते है ओ ओ भाई ओ या ए भेन ए या कहते हैं के ओ माई डियर यानि के ओ मेरे प्री है ओ माई डियर और O ओ और A ये शब्थ बहुत ज़दा आज की रेट में है ये भो से सब्थ बने हुए है यानि भो का ही रुपांतरन है इनका अर्थ दोनों का सेम है सब्थ दोनों के अलग अलग है पुराने समय में बहुत ज़दा बोला करते थे देखोंगी आम बोलचालगी भासा में पूरे दिन में कई बार लोगों को बलाना पड़ता है ओ ए या माई डियर कहके और जो आपने एक सब्द सुना होगा संत सिरो मनी संत माने तो शांत होता है और सिरो मनी माने होता है कि हैड यानि सर की मनी यानि सर के डायमंड, सर के हीरे जो सर के उपर होता है तो सारे जितने भी लोग हैं उनमें वो सिरो मनी है यानि हैड है और हीरे की तरह चमक रहे हैं इसको संत सिरो मनी का मतलब है यहाँ जो सिरो है, इसका मतलब है सिर से बोलते हैं हैड से और इसी से बना हुआ है स्री क्योंकि आपने देखा होगा कि पंजाब की अंदर भी वेठन बोलते हैं वेठन का मतलब है लपेटना और सिरोवेठन का मतलब है पगड़ी पुराने समय में जो कपला सर पे लपेटा जाता था उसको सिरोवेठन बोलते थे तो यहाँ जो सिरी सब्द है, सिरी का मतलब थोड़ा सा डिफर है सिरी का मतलब होता है कि बहुत जो संपन व्यक्ति होता है धन धाने से और सुक और सुविदाओं से जो संपन व्यक्ति होता है पुराने समय में उसको सिरी बोलते है जैसे कहते हैं यह सिरी है या आज की डेट में जिनको स्री मान या स्री मन्तू करके बोला जाता है वो स्री का मतलब आप बहुत ज़्यादा धंधाने से एश्वरे से या बहुत ज़्यादा सुख संपन्ता से भरे हुए हैं इसलिए वो स्री बोला जाता है अरे मेरी प्यारी बहुत जादा सुख सुविदाओं संपन में रहने वाली, यानि जिसको बहुत जादा सुख संपन है, तो ये बहुत परचलित सब था, इस परचलित सब में अधिकता लोग भारत के भोसरी थे, जितने भी मूल निवासी हैं, क्योंकि वो सबी संपन थे, और सबी धंधाने से भरे हुए थे, बड़े सुख सुविदाओं से भरे हुए थे, उनके जीवन में दुख नहीं था भारत में, क्योंकि दुख तो तब होगा, जब उनके उपर कहीं कोई ऐसा अत्याचार हो, या उनकी जमीन जयजा छिन रही हो, या मेहनत करने में उन्हें पैसा ना मिलता हो, या कहीं भार के लोग आके उनको दबाते हों, ऐसी तो कोई बात थी नहीं, इसलिए सारे के सारे लोग भो सरी थे, और ये गाली बाद में बनी, शे जो शब्द है वो पाली में नहीं होता, शे जो स्री वाला है इसमें शे लगा दिया और इसको गाली बना दिया, मगर यहां सवाल यह उठता है कि गाली का सब्द क्या पाली भासा में है, पाली भासा में गाली नाम का कोई शब्द नहीं है, गाली बेसिकली जहां तक अंदाजा है जो मैंने विद्वानों को सुना है और पता चला है कि गाली शग्द पाली से बाहर का बाद का बनाया हुआ शग्द है क्योंकि यहां भारत में बुद्ध के समय या बुद्ध के पहले से समय में कोई किसी को गाली देता ही नहीं था ना तो यहाँ खाने की कमी थी ना यहाँ जगड़े होते थे सबी भेनबाई थे, एक ही देश के रहने वाले थे यहाँ बाहर के जो इन्मेडर हैं वो भी नहीं आये थे तो जब बाहर के लोग यहाँ थे ही नहीं तो यहाँ कोई गाली का मतलब भी नहीं तो वो शब्द भी नहीं था कोई जानता भी नहीं था कि गाली क्या होती है बुद्ध एक सब्द हमेशा इस्तवाल करते थे उसके लिए जो महरत नहीं करता था जो निकम्मा होता था वो कहते थे या तो निकम्मा बोलते थे और या कहते थे मोग पुरिस यानि मोग पुरिस कोई अगर जूट बोलता था भिक्कु संग में या उनकी बात को तोड मरोड के पेस करता था या जैसा बुद्ध ने बताया, सुगत ने बताया, जैसा तथागत ने बताया, जैसा बंगी ने बताया जैसा बंगी बुद्ध ने बताया अगर उसमें वो अपनी बात मिक्स करके और उसका अर्थ का अनर्थ करके यानि कि उस बात को खराब करके दोस्पून करके पाप से भरके अगर किसी को वो सुनाता था और वो बात पकड़ी जाती थी तो भगनवान जो वेर्थ है जो निकम्मा है जो किसी काम का नहीं है ये सब्दों वो इस्तमाल करते थे और ये सब्द चारतरफ होता था तो गाली कैसे जाद हुई और गाली कैसे बनी सबसे पर इस बात पर आते हैं कि गाली का फायदा नुकसान क्या है गाली का फायदा ये है कि गाली देन बिटामिन की और नूटिशन की कमी होगी अचानक तो फिर लेने के देने पढ़ सकते हैं तो मोटा शब्द गाली बन गया ऐसे ही जो भार से आईवे लोग थे उन्होंने यहाँ के लोगों को देखा कि इनको कैसे डिप्रेस किया जाए, कैसे इनको दबाया जाए, कैसे इनके मन मस्तिक्स में इनके अच्छे सब्दों को खराब करके भरा जाए तो सबसे पहला वार उन्होंने इस तरियों पर किया महिलाओं पर किया गालियां महिलाई की बनाई पुरुस थोड़े से समझ में ज़्यादा थे क्योंकि वो आना जाना था मगर महिलाई थोड़े सी कमजोर थी मगर भारत की जो महिला जिन पर वार किया गया वो बड़ी मजबूत महिला थी मांसी गृप से और सालेरिक गृप से और आर्थी गृप से क्योंकि यहां महिला प्रधान देश था सरी थोड़ा सा उनका ऐसा हो सकता है कि पुरुष की मकाबले थोड़ा सालरिक रचना प्राकरती रूप से कमजोर हो मगर वो हर बल में उनसे मजबूत थी तो उन महिलाओं को तोड़ने के लिए उनको दबाने के लिए उनके नाम की गालियां बनाई गई यानि कि दो पुरुष भी अगर आपस में बात कर रहे हैं तो उसकी पतनी को, उसकी बेटी को, उसकी पोती को, उसकी नाती को, उसकी बेहन को वो गाली के रूप में इस्तमाल कर रहा है और उसकी जो फीमेल है, जो कुल माता है, जो घर की मुखिया है क्योंकि भारत में तो मुखिया महिलाओं नहीं हैं, उनको दवाया गया, तो सारी गालियां लगबग महिलाओं के ओपर बनाए गई पहली बार, क्योंकि महिलाओं आतंद प्यारी होती थी अपने परिवार के पुरुस के लिए, जो पुरुस उसके बेटा है, या बेटी है, जो उसका भाई बतिया है, जो भी है, दूसरा, गाली का जो चरण बनाया गया, वो इस तरह से बनाया गया, कि गाली देने वाला, गाली जिसको देता है, उससे कुछ ना कुछ लेके जाता है, मनोबल रूप में, यानि कि अगर मैंने एक गाली किसी को दी, तो गाली मैंने तोड़ने का एक साधन बनाया गया, एक equipment, एक अस्त्र और एक सस्त्र बनाया गया, जिसका इस्तमाल आज भी धलले से होता है गाली आज कल इतनी ज़्यादा प्रश्रत क्यों है? क्योंकि गाली जो चलती है, वो मन से और मांसिक विकार से चलती है अगर आप बहुत ज़्यादा करप्ट हैं बहुत ज़्यादा दुखी हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपको ऐसी हलत में पहुचा दिया गया है कि जहां आपकी सोचने समझने की सक्ती खतम हो जाती है तब आपको एक irritation पैदा होती है एक सरीर के अंदर व्यक्ता पैदा होती है और उस व्यक्ता को निकालने के लिए आप अनाप्षनाप अपशब्द बोलते हैं और जब बोलते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा सा ठंड़क पड़गी क्योंकि सामने वाले का आप कुछ नहीं बगाड़ पाए तो कुछ गाली देके मन शानत हो गया इस्तिती ऐसी है कि गाली देके कभी मन शानत नहीं होता बलकर अगर आपका परिवार उन गालियों को सुनेगा या आसपास गालियों को सुनेंगे तो आपकी छबी ज़्यादा खराब होगी अच्छा ये रहे कि आप गाली ना दें गाली का इस्तमाल बंद कर दें और सामने वाला भी अगर गाली देता है तो आप उससे इग्नोर करें वहाँ से निकल जाएं उससे तर देखें भी नहीं उसकी गाली उसके पास ही रह जाएगी जैसा कि बुद्ध की एक कथा के अनुसार जो बहुत मुख्य कथा है बड़ी फेक फेमस कथा है इसलिए आप इस गाली के मैकनिजम को समझें क्योंकि एक वार भगनवान बुद्ध के पास में एक व्यक्ति आया और उनके जो बहार था जो उनका जंगल था जहां उर्यते थे उसके बहार खड़ा होके जोड़ जोड़ से गालियां बखने लगा उसके पीछे घटा ये हुई कि वो परिवार अपना करम कांट करके कुछ पैसा कमाता था और उसका सारा परिवार जब उसने भगनवान बुद्ध के तथागत बुद्ध के सुगत के, भंगी बुद्ध के सारे बातों को समझा और सुना तो उन्होंने वो करम कांट छोड़ दिया और वो उनकी सरण में आके साधा जीवन जीट जीने लगे मेहनत का जीवन जीने लगे ये बात जो घर का मुख्या था क्योंकि घर के मुख्या ने इतने दिनों से करम कांट का काम किया करम कांट का वो परंपरा को निभाता चलाया था वो नहीं चाहता था कि करम कांट छूटे तो उसने कहा कि मैं समन गौतम को छोड़ूंगा नहीं इस रूप में वो आके वहां गालियां बखने लगा और पूरे जो भी आगहात के अगहात के प्रयास थे वो करने लगा जब वो गाली देता देता था गया तो भग्नवान बुद्ध ने उसको बड़े विनम्र शब्दों में कहा कि जैसे कोई व्यक्ति जब किसी के घर जाता है और कोई उपभार में कुछ खाना या कुछ चावा लिया कुछ शहद या कुछ लेके जाता है और वो जो मेजवान व्यक्ति है अगर वो उस उपभार को लेने से मना कर दे तो उस उपहार को वो जो व्यक्ति है जो महमन आया हुए वो अपने साथ लेके जाता है वैसे ही मैंने आपके द्वारा दी हुई ये जो गाली है इनको घर्ण नहीं किया तो वो व्यक्ति समझ गया कि आप तो ये मुझे साथ ले जानी पड़ेंगी यानि उसकी दीवई गाली उससी के पास रह गई उसको बहुत शरम आई लजज़ आई और वो भग्णवाण बुद्गी सरण में चला गया उसको ये समझ में आ गई के मेरा परिवार ठीक ही भग्णवाण बुद्ध की सरण में आया है ये सम्यक्सम बोधी हैं सम्यक्सम बुद्ध हैं और इन्होंने उनका कल्यान किया है मेरा कल्यान भी अब होगा ऐसा सोचके वो गया तो गाली का मैकनिजम भगनवान बुद्ध ने बहुत सिंपल सा बताया है कोई विक्ति आपको अगर अधो सब्द अधो का मतलब है सीवी बात को गहन ना करें उसकी गाली उसके साथ चली जाएंगी आपके पास वो गालियां नहीं आएंगी आप उस पर रियक्ट ना करें ना उसकी तरफ देखें ना उससे बाचित करें वहां से हट जाएं वहां से निकल जाएं और वो विक्ति अपने आप भी लज़ित ह मुझे निकल जाएगा या सब गुस्से उस 되지 पास रहेगा ब्लड पैसर उसका बड़ेगा यह रोड़ उसका होगा यह ब्रेन हैम्रेज उसका होगा आपका कुерж नहीं होगा अगर आपने वह浪ाम गाल्यां गर्ण और उनके बदले में आपने कुछ गालियां और दे दी फिर तो गालियों क्या एक युद्ध होना सुरू हो जाएगा और दोनों का ही नुकसान होना निश्चित है फिर आप नहीं बस सकते ये गाली का फिनोमेना है इसलिए गाली बनाई गई है ताकि आप मान से गुलामी में पड़े रहें धन्यवाद बसे बसे बस्टाइ झाल झाल